तो दोस्तों welcome to our channel. आज की इस वीडियो में हम 2010 एंड 2011 के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को करेंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन पॉलिटी का होगा, बहुत ध्यान से इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिएगा और अपने स्कोर चेक कीजिएगा, ठीक है। अगर आप लोग लक्ष्मीकांत पढ़े हैं तो आप यहाँ से पीवाई को लगा सकते हैं, एनालिसिस कर सकते हैं कि कैसे कैसे क्वेश्चन आता है, ठीक है। आपके Prelims के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन कह रहा है 2010 का है, ठीक है। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि भारत के संविधान के संदर्भ में निम्नलिखित पर विचार कीजिए। पहला ऑप्शन दिया है मौलिक अधिकार, दूसरा दिया है मौलिक कर्तव्य, तीसरा दिया है डीपीएसपी। और क्वेश्चन क्या पूछा है? क्वेश्चन पूछा है कि राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम किसमें कहा जाता है, ठीक है, किसमें परिपूर्ण किए जाते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा केवल तीन, ठीक है, क्योंकि आप लोग डीपीएसपी में पढ़े होंगे कि डीपीएसपी लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करता है, इसलिए सामाजिक सहायता यहाँ से होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर, केवल तीन सही है, ठीक है। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था, ध्यान से क्वेश्चन को देखिएगा, ऑप्शन को पढ़िएगा, आराम से क्वेश्चन को सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। फिर दो नंबर क्वेश्चन कहता है कि भारत का सर्वोच्च न्यायालय कानून अथवा तथ्यों के मामले में राष्ट्रपति को सलाह देता है, ठीक है, राष्ट्रपति को सलाह देता है। हम लोग आर्टिकल पढ़े हैं एक सौ तैंतालीस, सर्वोच्च न्यायालय राष्ट्रपति को सलाह देता है। देखिए ऑप्शन कह रहा है कि स्वयं अपनी पहल पर सार्वजनिक हित से जुड़े किसी मामले मामले पर सलाह देता है। क्या स्वयं सर्वोच्च न्यायालय सलाह देगा? नहीं ब्रो, ये गलत है, ठीक है। कब सलाह देता है? जब यदि वो ऐसी सलाह मांगे, राष्ट्रपति सलाह मांगेंगे तभी तो सलाह देंगे, तो बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। फिर तीन नंबर कहता है कि सिर्फ उन्हीं मामले में जो नागरिक के मौलिक अधिकार से संबंधित हो, नहीं, यह गलत है। क्या सिर्फ मौलिक अधिकार से जुड़े मामले में जवाब मांग मांग सकते हैं, सलाह मांग सकते हैं? नहीं दोस्तों, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा केवल बी, केवल यदि राष्ट्रपति सलाह मांगे तो सर्वोच्च न्यायालय सलाह दे सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए इसका राइट आंसर केवल बी हो जाएगा, ठीक है। फिर तीन नंबर क्वेश्चन कहता है, बहुत ही ध्यान से पढ़िएगा क्वेश्चन को, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तीन नंबर क्वेश्चन कहता है लोक अदालत के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। क्या कह रहा है? तो कह रहा है कि लोक अदालत का क्षेत्राधिकार मामले के मुकदमे के पहले उनके समाधान का है, न कि, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, न कि ऐसे मामले का समाधान का जो कि किसी न्यायालय में लंबित है। यह तो सरासर गलत है, क्योंकि लोक अदालत में उसी मामले को सुना जाता है जो न्यायालय में लंबित है, क्योंकि झगड़ा को सुलझाने के लिए लोक अदालत का निर्माण किया जाता है, तो इस यह तो गलत हो जाता है, ठीक है। तो हमारा पहला गलत हो गया। फिर दूसरा कह रहा है कि लोक अदालत का केवल सिविल मामले में, केवल शब्द पर ध्यान दीजिएगा, क्योंकि कह रहा है केवल सिविल मामले में दखल है, ना कि अपराधी मामले में। तो यह तो सरासर गलत है, क्योंकि सिविल और आपराधिक दोनों मामले में होता है लोक अदालत का दखल, ठीक है। तो यह भी गलत हुआ, बी भी गलत हुआ, ए भी गलत हुआ, ठीक है। फिर सी नंबर कहता है कि प्रत्येक लोक अदालत में सेवारत और सेवानिवृत्त न्यायिक अधिकारी हो सकते हैं, दूसरे व्यक्ति नहीं हो सकते। क्या केवल रिटायर न्यायिक व्यक्ति ही हो सकते हैं, न्यायिक अधिकारी हो सकते हैं, दूसरे व्यक्ति नहीं हो सकता? तो ये सरासर गलत बात है, ये भी नहीं है, ठीक है। तो ये भी गलत हो जाता है। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, उपयुक्त में से कोई कथन सही नहीं है, ठीक है।
तो बहुत ध्यान से क्वेश्चन को पढ़िएगा तभी सॉल्व होगा, ठीक है। फिर चार नंबर क्वेश्चन कहता है कि भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस में उल्लेखित निर्देशों के दस्तावेज, निर्देशों का दस्तावेज क्या होता है, यानी कि इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शन भारत के संविधान में उन्नीस सौ पचास में किस रूप में समाहित किए गए हैं? तो किस रूप में समाहित किया गया है? तो क्या मौलिक अधिकार में समाहित किया गया है? नहीं। क्या डीपीएसपी में समाहित किया गया है? ये बिल्कुल सही है। तो तीन तो ऑप्शन एकदम कट जाता है, ठीक है। तो चार का बी नंबर हो जाएगा डीपीएसपी। ध्यान से देखिएगा, इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शन की बात किसमें किसके लिए कहा गया था? तो डीपीएसपी के लिए कहा गया था, ठीक है। फिर पाँच नंबर क्वेश्चन कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा वित्त आयोग की प्रत्येक अनुशंसा को, ध्यान से सुनिएगा, वित्त आयोग की प्रत्येक अनुशंसा को संसद के सदन में रखने के लिए बाध्य कर सकता है। तो संसद के सदन में कौन रखता है वित्त आयोग की अनुशंसा को, कौन रखता है? तो भारत के राष्ट्रपति रखता है। सिंपल सी बात है यार, इजी क्वेश्चन है। फिर छः नंबर क्वेश्चन कहता है कि निम्नलिखित में से कौन केंद्रीय बजट को तैयार करने और संसद में उसे प्रस्तुत करने के लिए उत्तरदायी होता है? तो कौन केंद्रीय बजट को तैयार करने के लिए संसद में उसे प्रस्तुत करने के लिए उत्तरदायी होता है, कौन रिस्पॉन्सिबल होता है? तो क्या राजस्व विभाग होता है? नहीं, गलत बात है। क्या आर्थिक मामले का विभाग होता है? एकदम सही बात है। क्या वित्तीय सेवा का विभाग? नहीं, गलत है। व्यय विभाग? नहीं, गलत है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आर्थिक मामले का विभाग, ठीक है, एकदम सही बात है। फिर सात नंबर क्वेश्चन कहता है कि राष्ट्रीय पुनर्वास और पुनर्स्थापना नीति 2007 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए कह रहा है कि यहाँ पर थोड़ा इसको सीधा कर लेते हैं, सीधा कर लेते हैं इसको। कह रहा है कि यह नीति उन्हीं व्यक्तियों पर लागू होती है जो कि परियोजनाओं के लिए भूमि अधिग्रहण से प्रभावित होते हैं, किसी अन्य कारण से हुए अनैच्छिक विस्थापन पर नहीं। तो यह गलत बात है, ठीक है, केवल भूमि अधिग्रहण पर थोड़ी लागू होगा, ठीक है। फिर दो नंबर कह रहा है इस नीति का सूत्रण सामाजिक न्याय और अधिकारी मंत्रालय के अंतर्गत आता है, यह भी गलत है। देखिए जब भी मंत्रालय के क्वेश्चन आता है तो देखिए अधिकांश क्वेश्चन गलत ही होता है, ठीक है। मंत्रालय जब भी पूछता है तो ना तो एक सही है ना तो दो सही है, दोनों गलत है, ठीक है, दोनों गलत है, एक और दो दोनों सही नहीं है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, ठीक है। फिर आठ नंबर क्वेश्चन कहता है कि भारत में जिला स्तर पर उपभोक्ता विवाद निवारण में संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। देखिए तो देखिए ऑप्शन पढ़िए, ऑप्शन कह रहा है कि राज्य सरकार यदि उचित समझे तो जिले में एक से अधिक फोरम की स्थापना कर सकता है। फिर बी पढ़िए, जिला फोरम की एक सदस्य महिला होगी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सी नंबर। देखिए जिला फोरम सिर्फ उन्हीं शिकायतों को सुनता है जो मामला किससे होता है, वस्तु और सेवा से संबंधित होता है, पचास लाख से अधिक नहीं होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, ठीक है। तो सात का हमने देख लिया, आठ का देख लिया, सॉरी नौ नंबर देखिए, नंबर नंबर में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा अधिकारी करों शुल्कों के निर्धारण के संबंध में राज्यपाल से अनुशंसा कर सकता है जो कि उस राज्य विशेष में पंचायतों द्वारा विनियोग किए जाते हैं। तो किसके द्वारा विनियोग किए जाते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कौन करता है राज्य में? तो राज्य वित्त आयोग करता है। कौन करता है? राज्य वित्त आयोग करता है। जो भी कर से संबंधित, शुल्क से संबंधित निर्धारण हो राज्यपाल की अनुशंसा कर सकता है, तो राज्य वित्त आयोग करता है। सिंपल सी क्वेश्चन है भाई। फिर दस नंबर क्वेश्चन कहता है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत में प्रतिभूति विनिमय और फ्यूचर मार्केट्स में लेन देन पर कर कौन किसके द्वारा लगाया जाता है? तो ऑप्शन एक है केंद्र द्वारा लगाए जाते हैं, एकदम सही। राज्य द्वारा संग्रहित किए, नहीं गलत। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा केवल एक सही है, ठीक है। प्रतिभूति विनिमय और फ्यूचर मार्केट में लेन देन पर कर कौन लगाता है? तो केंद्र सरकार द्वारा लगाए जाते हैं। तो हमने 2010 का क्वेश्चन सॉल्व कर लिया है, अब हम लोग 2011 का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है।